Hello everyone, अब मैं second part लेके आई हूँ आपके पास chapter का, तो पहले part में हमने basics cover कर दी है, जिसमें हमने Mendels के laws पड़े, then हमने उसके बाद उन्ही laws को chromosomal theory में पड़ा, जिसमें हमको chromosomes से relate हुए, then उसके बाद हमने drosophila में देखा कि वहाँ पे TH Morgan ने experiment किया था, deviation आई थी, तो पहले तक consider कर रहे थे कि blending नहीं हो रही है, बट बाद में फिर blending देखे गई, and then उसके बाद हमने linkage and recombination देखा, जिसकी वज़ा से blending हो रही है, next यहाँ पे आजाता है हमारा topic mutation, तो इसमें हम सारे के सारे genetic disorders पड़ेंगे, अब बहुत सारे disorders, genetic disorders, NCRT में detail में नहीं दिये हैं, लेकिन हमको वो cover करने हैं, तो सबसे पहले तो यहाँ पे दिया है कि mutation क्या होता है, तो देखो, alteration of DNA sequences, DNA sequences में किसी तरीके के changes आना, अब definitely change आ रहे है, यानि कि आपका genotype change हो रहा है, और जब genotype change हो रहा है, तो phenotype ही organism का change हो जाएगा, अब इसी की वज़े से उसमें क्या हो रहा है, variations हो रहा है, अब कभी-कभी इन ही mutations की वज़ा से जब variations आते हैं, तो ये evolution को भी cause करता है, जैसे हम आगे आने वाले chapter evolution में detail में पढ़ेंगे, क्योंकि कभी-कभी ये ही mutation survive करने में भी help कर देती है, फिर उसकी progeny आगे बढ़ती है, और कभी-कभी इन ही mutations की वज़ा से survive करना मुश्किल हो जाता है, बहुत सारे genetic disorders आते हैं, तो evolution में तो हम survival चीज़े पढ़ लेंगे, अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि mutation की वज़ा से कौन-कौन से disorders होते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम types of mutation देख लेते हैं, तो हम mutation क्या है, यह genetic mission हो रहा है, basically chain in the DNA material में हो रहा है, तो इसके types हो जाते हैं, जिसमें सबसे पहले हो जाता है, chromosomal variation, यानि कि chromosomal की level पे हो रहा है, तो let's suppose यह मैंने एक single chromosome ले लिया है, इस level पे अगर हो रहा है, changes आ रहे हैं, तो उसको chromosomal mutation बोलेंगे, अब देखो यहाँ पर क्या हो सकता है, हो सकता है कि इतना segment यहाँ से delete हो जाए, तो अलग हो जाएगा, है ना, तो उसको बोलेंगे deletion, यहाँ पे loss हो गया है अब किसी particular genes का, अब देखो क्या हो गया, अगर missing हो जाएगी, definitely different genes, proteins बनाते हैं, और वो proteins कुछ ना कुछ चीज़े बना रहे हैं, अब अगर delete हो गया, तो उस particular चीज़ों का जो level होगा, वो बनना उसका कम हो जाएगा, ठीक है, उसी तरीके से, मान लो, इतना ही segment और add हो गया, अब यह double हो गया, यहाँ पे, तो इस case में इसको बोलते हैंगे, duplication, ठीक है, एक हमारा हो गया, duplication, अब एक चीज़ मान लो, एक होता है, insertion, यहाँ पे क्या हुआ, यही चीज़ दो बार replicate हो गई, double हो गया है, insertion मतलब, अब कोई बाहर से, अगर यह segment आया हुआ हो, तब यहाँ पे insert हुआ हो, तो उसको बोलेंगे, insertion, ठीक है, तो हमने insertion कर लिया, duplication कर लिया, then हमारे पास आ जाता है, inversion, invert होना, ठीक है, अब देखो, invert कैसे हो रहा है, let's suppose, इस segment में, यह वाले segment में, यह A था, B था, यह यहाँ से अलग हुआ, और उसके बाद कुछ इस तरह join हुआ कि B उपर आ गया, A उपर आ गया, तो यहाँ पर ultra हो गया, invert हो गया, तो this is inversion, ठीक है, उसी तरीके से एक और होता है, translocation, अब let's suppose, एक यह वाला chromosome था, यह वाला chromosome था, इसका part इसमें आ जाएगा, और इसका part इसमें आ जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से यह क्या हो गया, translocation, उसकी change हो गई, location change हो गई, तो यह हमने different-different mutation पढ़ ली, अब देखो, यहाँ पर लिखा है, chromosomal aberration are commonly observed in cancer cells, देखो, definitely चीज़े balance में होनी चाहिए, अगर चीज़े कम होंगी या जादा होंगी, तो उससे problem होंगी, तो वो क्या है, abnormality create करती है, body के अंदर, लेकिन, इसी type की चीज़े, कभी-कभी किस तरीके से abnormal कर रही है, कि वहाँ पे, जो cells है, अब मैं आपको short में बदा देती हूँ, क्या होता है, हमारे cells होते हैं, जो की control करती है cell division को, लेकिन अगर वहाँ पे mutation हो गई, तो ये cell division control नहीं कर पाती, तो जो cell है, वो uncontroll उसमें नहीं है, तो वो grow करते रहते हैं, करते रहते हैं, cell division होता रहता है, होता रहता है, जिसकी वज़ज़ से ultimately वो tumors बन जाते हैं, और जो tumor एक जगा के दुशी जगा फैलते हैं, उनको cancer बोलते हैं, तो बहुत सारे mutagens, mutagens वो होते हैं, जो mutation को cause करते हैं, और mutant वो होता है, जिसमें mutation हो चुकी है, तो उस तरीके से, वो cancer produce कर देते हैं, ठीक है, अब यहाँ पे हमने, एक next लिखा है, point mutation, अब देखो, एक चीज़ और आजाती है, point mutation, and एक आजाता है, हमारे पास, frame shift mutation, तो अब भी तक हम क्या कर रहे थे, chromosome level पे पढ़ रहे थे, अब यही चीज, कभी कभी, gene level पे भी हो सकती है, मान लो कि, मैं इसको इस तरीके से लिख देती हूँ, ठीक है, अब यह है, अलग-अलग genes है, यह अलग-अलग चीज़ों के संग quote कर रहे होंगे, अब let's suppose, एक ही चीज change हो गई, इसकी जगा गलती से T आ गया, तो यहाँ पे G के साथ, sorry, C के साथ, G वढ़ना चीए था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे point mutation हो गई, एक nucleotide change हो गया, यानि की nucleotide level पे जब होती है, तो C की जग़ T आ गया, तो अब G ना जुड़के वहाँ पे A जुड़ेगा, तो जिसकी वज़ा से reading change हो जाएगी उसकी, और उसको बोलेंगे point mutation, उसका बहुत अच्छा example, हम secal cell anemia आगे पढ़ेंगे, ठीक है, frame shift, अगर यही बहुत ज़ादा होगी, जिसकी वज़ा से पूरा frame ही shift हो गया, पूरा frame ही change हो गया, तो उसको frame shift mutation बोलेंगे, then जो mutagens जो की cause कर रहे हैं, वो कोई chemicals हो सकते हैं, कोई physical हो सकते हैं, जैसे UV radiations हो गए हैं, induce कर दिया mutation को, ठीक है, अब यहाँ पे mutation के बाद, हमारा अगला topic आ गया, pedigree analysis, तो pedigree analysis में क्या होता है, कि पूरा inheritance pattern है, उसको study कर सकते हैं, तो यहाँ पे यह पूरा आपको chart दिया है, हमको पता होना चाहिए, कि male के लिए क्या है, female के लिए क्या है, किस तरीके से pass on होते हैं, characters, ठीक है, इस related questions भी आते हैं, अब हम आज आते हैं, direct जो NCRT में जिससे question पूछे जाते हैं, that is mental disorder, तो देखो genetic disorder, दो categories में बाद दिये हैं, एक होते हैं, mendelian disorders, और दूसरे हो जाते हैं, हमारे पास, chromosomal disorder, तो पहले देख लेते हैं, mendelian disorders कौन-कौन से हैं, अब ये वो होते हैं, जिसमें कोई alteration हो गई, mutation हो गई, एक single gene में, point new patient हो गई, अब वो क्या है, definitely हम उसको pedigree analysis के दूप पढ़ भी सकते हैं, क्यूंकि वहाँ पे, वो inherent हो रहे हैं, parents से offspring, तो अब उसका पूरा inheritance पर आटन देख सकते हो, तो ट्रांस्मेट हो रहे हैं, from parents to offspring, ठीक है, अब यहां पही लिखा है, जो mendelian disorder है, वो trace किये जा सकते हैं, pedigree से, अब देखो कौन-कौन से हो गई, हमारे पास hemophilia हो गया, cystic fibrosis हो गया, cecal cell anemia हो गया, color blindness, phenyl cutenaria, and thalassemia, अब बुक में, detail में सिर्फ थोड़े ही दे रखे हैं, लेकिन हमको सारे पढ़ने हैं, ठीक है, तो यहां पे हम एक एक करके सम्में आ जाते हैं, सबसे पहले जो मुझे हैं पर पढ़ना है, that is, cecal cell anemia, देखो, यह है एक autosome linked recissive trace, ठीक है, तो simple सी बात है, यह autosome में जाती है, sex chromosome इसके हम cross में नहीं दिखाएंगे, अब इसका, जो हम इस तरीके से इसको लिखते हैं, तो यह मेरा Hb, Hb, दो alleles हो गए, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर S लिख लूँगी, तो यह सफरर अलील हो गया, और अगर मैं यहाँ पर A लिख लूँगी, तो यह normal हो गया, तो उस तरीके से मेरा एक यह possible होगा, जिसमें दोनो S होंगे, और एक जिसमें दोनो A होंगे, अब देखो, यह जो दोनो A वाले हैं, यह definitely बिल्कुल normal है, इसको तो hemofolia होगा नहीं, ठीक है, अब देखो, दूसरी condition क्या है, जब इसमें एक present होता है, यहाँ पे यह हो जाता है carrier, ठीक है, carrier है, इसका मतलब, इसके पास एक है, और इस case में यह क्या हो जाता है, sufferer, अब देखो, दूसरी चीज, यह बोल रहा है, autosome, autosomes में पढ़ लिया, और recissive trait है, recissive का मतलब यह है, यहाँ पे, कि जब दोनों में present होगा, recissive क्या होता है, जब tall, tall है, तब ही यह, जब दोनों में S आएगा, जब यह वाला genotype आएगा, उस case में यह organism, यह individual sufferer होगा, ठीक है, अब यह देखो ध्यान से, जिसके पास यह होता है, heterozygous होते हैं, इस condition में, यह unaffected रहते हैं, लेकिन यह carry करते हैं, disease को definitely carry करेंगे, disease को, है ना, यहाँ पे basically क्या होता है, point mutation हो जाती है, तो जैसे मैंने बताया था, यह बहुत अच्छा example है, point mutation का, एक nucleotide में change आ गया, तो देखो यह थी normal HbA, एक peptide थी, hemoglobin peptide हो गई, ठीक है, this is beta chain of hemoglobin, पता होना चाहिए, अब इस beta chain of hemoglobin में, point mutation हो गई, अब यह कहां हुई, sixth position में, जहां पे, एक change हो गया, कैसे change हो गया, अब देखो, यह होना क्या चाहिए था, GAG होता है, जब इसके संग जुड़ेगा, इसका complementary तो वो CTC हो जाएगा, अब जब proteins बनेंगे, जब proteins बनेंगे, GAG बनेगा, यह GAG जो code करेगा, glutamic acid के लिए, तो यहां पे glutamic acid बनेगा, यह तो normal होगा, लेकिन क्या हुआ, इस A की जगे, यहां पे T आ गया, जिसकी बज़ा, इसकी complementary A जुड़ गया, जब mRNA बना, जब यह बना, GUG जो की valine के लिए, अब code करने लग गया, तो glutamic acid की जगा, 6th position में valine जुड़ गया, जिससे की पूरा इसका reading change हो गया, और इसकी वज़े से क्या हुआ, हीमोगलोबिन की shape में change हो गया, normally इस तरह की के cell मिलते थे, अब भी क्या हो गये, यह सीकल shape के हो गये, अब क्यूंकि यह सीकल shape के हो गये, तो blood vessels में, यह easily move नहीं कर पाते हैं, stuck हो जाते हैं blood vessels में, obviously नहीं ही, हीमोगलोबिन के संग ठीक से bind कर रहे है oxygen, इनकी oxygen हीमोगलोबिन की binding ठीक से नहीं हो रही, जिसकी वज़े से, पूरी body में oxygen नहीं फैलेगा, और person क्या हो रहा है, अनीमिक हो जा रहा है, तो इसलिए इसको बोलते हैं, sickle cell anemia, ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास, autosomal trait हमने कर लिया, रेसिसिफ, एक यहाँ पे देरा खता, mono, sorry, myotonic dystrophy, अब देखो इसको कैसे learn करेंगे, myo का मतलब है, muscle, ठीक है, देन उसमें, हमारे पास tonic आ जाता है, word, spasm के साथ, disuse करते हैं, कोई चीज जो ठीक से नहीं हो रही है, bad हो गई, और trophy use हो गया, उसकी nourishment के लिए, तो यहाँ पे nourish, तो यह एक group of disorder होता है, तो अब इसमें क्या होगा, जो muscle होगी, वो बिल्कुल उसमें nourishment नहीं होगी, जिसके वज़े से वो काफी weak रहेगी, spasm होता रहेगा, बार बाए उसमें contraction होगा, देन उसके बाद, जब contraction बार बार हो रहा है, तो relaxation ठीक से नहीं हो पा रहा है, problem रहेगी, तो यह group of disorders है, अब देखो इसके खांजबाद यह है, जैसे यह recissive था न, यह भी है autosomal में, ठीक है, यह xy में नहीं है, autosomes में ही है, लेकिन यह होता है dominant, ठीक है, dominant का मतलब, अब let's suppose, मैंने ए गे ले लिया, a, a, अगर किसी को, myotonic dystrophy है, तो let's suppose, यह D मान लिया, अब क्योंकि यह dominant है, तो अगर एक भी present होगा न, तो यह carrier नहीं होगा, यह सीधा का सीधा, सफरर होगा, अब यह देखो, यह जो मुझे pedigree दे रखा है, यह autosomal dominant rate का है, हमीज़ा याद रखना, dominant rate में generation skip हो जाती है, ठीक है, यहाँ पर देखो, generation skip हो रही है, इसमें कोई नहीं है, 50% chances है, आगे पास होने के, यहाँ पर क्या है female, अगर चाहिए carrier रही होगी, चाहिए सफरर रही होगी, यह अपने pass करेगी, ठीक है, यहाँ पर generation skip हो रही है, अब एक चीज़ देखो, जो autosomal recessive है, जो अभी हमने सीकल cell anemia पढ़ दिया, यहाँ पर कभी भी generation skip नहीं होती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, pedigree के time पे, बाकी अगर अब चाहो, मैं एक video बनाऊंगी, जहाँ पर हम पूरा pedigree से analysis करेंगे, next disease हम करेंगे, hemophilia, अब देखो hemophilia को, क्यों Victoria disease भी बोला जाता था, क्योंकि यह सबसे पहले देखी गई थी, क्यों Victoria को हुआ था, यहाँ पर, तो उनकी family की जो pedigree analysis है, भाँ पर हम देख सकते हैं, किस तरीके से travel हुई है, अब अगें यह जो है, एक sexed link recissive disease है, इस particular disease यह जब हो जाती है, तो इसमें blood clotting effect होती है, blood ठीक से clot नहीं हो पाता, तो अगर चोटी सी कोई minor चोट भी लगती है, तो बहुत जादा घून भेता है, अगर कोई severe injury हो गई, तो जिसके वज़े से सीधा death हो सकती है, अब यह different type का होगा, अब अगर मान लो की 8 clotting factor का है, 8 AHF का है, तो उस case में क्या होगा, हीमोफियोलिया A होगा, अगर 9 clotting factor है, जिसको हम Christmas factor भी बोलते हैं, तो वो हीमोफियलिया भी होता है, ठीक है, इस case में again जो females होती है, वो काफी rare होंगी सफरर, क्योंकि यह recessive है, तो carrier ही होती है, अब देखो ऐसा Q, देखो क्या होगा, यह XH है, यह X, अब यह sex link disease है, तो यहाँ पर मैं sex chromosome बना रही हूँ, यह XY हो गया, अब देखो, मैंने कह बोला, यहाँ पर female carrier होती है, फ्रफरर बहुत rare होगी, क्यों, देखो, यह carrier होगई यहाँ पर, ठीक है, और अगर let's suppose, यह जो father है, वो normal है, अगर normal होगा, तो again यहाँ पर, जो भी X chromosome आएगा, जिसके पास, तो देखो, यहाँ पर क्या होगा, female तो यह वाली possible है, है ना, और normal female भी possible है, और अगर हम X वाला देखेंगे, तो हमें इस तरीके का, male मिलेगा, यह क्या होगा, अब यह यहाँ पर सफरर हो जाएगा, क्यों देखो, अब इसके दोनों चीज़े हैं, एक चीज़ तो यह क्योंकि यह recissive है, अगर यहाँ पर दोनों ही X पर होगा, ऐसे पढ़ लो तो तभी होगा वह disease, लेकिन, एक चीज़ और है देखो, यह चीज़ इस तरीके से भी देखो, कि अगर एक X पर है, तो उसका counter effect करने के लिए, दूसरा X होता है महाँ पर, यानि अगर कोई एक खराब जीन है, तो उसका असार कम करने के लिए, महाँ पर दूसरा X है, लेकिन males के case में क्या हो रहा है, अगर एक ही X है, अगर उस X पर एक affected जीन हो गया, तो definitely वो फिर sufferer हो जाएगा, दूसरी चीज़ देखो यहाँ पर, क्यूं male और भी sufferer नहीं होती, अब देखो अगर इस तरीके से होगा, तब ही मुझे female sufferer मिलेगी, क्यूंअब जाके जब इनकी crossing होगी, तब जाके मुझे एक इस तरीके की female मिलेगी, जिसमें dominant होगा, यानि इस तरीके से मुझेगा मिलेगा, एक father से आएगा, एक mother से आएगा, ठीके, तब जाके यह sufferer होगी, पर एक चीज़ याद रखो, यह male जो था, वो sufferer था, तो यह उस reproductive age में आहीं नहीं पहेगा, तब तक तो उसकी death हो जाएगी, या वो reproduce करने के लायक ही नहीं हो पाएगा, कि वो इस तरीके की प्रोजनी आगे पास करे, इसलिए बहुत जादा rare होता है, तो हमको यह pedigree देखने को नहीं मिलता, next हम disease पढ़ते हैं, यह हमने यह वाली disease पढ़ ली, which is phenyl ketonoria, तो again यह होता है, एक autosomal recissive trait, ठीक है, इसमें भी mutations होती है, mutation की वज़ा से, यह particular disorder होता है, अब यहाँ पर क्या होता है, phenyl aniline, जो की एक बहुत important amino acid है, वो बन नहीं पाता, देखो ऐसा क्यूं होता है, सबसे पहले यह देखो phenyl aniline का काम क्या है, इसको मैं PA लिख देती हूँ, यह जो है, एक amino acids है, जो की triocene में convert हो जाता है, triocene, जब यह triocene में convert होता है, फर्दर यह triocene, निउरो ट्रांस्मीटर में convert हो जाते हैं, अब यहाँ पर मुझे बतानी की ज़रूरत है, नहीं, निउरो ट्रांस्मीटर कितने ज़्यादा important है, हमारी brain तक signal पुचाएंगे, brain की activity को काम करेंगे, तो जिसकी वज़ा से, again, जो brain की activity है, वो ठीक रहेगी, better रहेगी, बट अब क्या हो जाएगा, यह नहीं हो पा रहा है ठीक से, यह जो phenyl aniline को triocene में, बदलने वाली चीज होती है, वो एक enzyme होता है, जिसको बोलते हैं, phenyl alanine hydroxy lase, इस autosomal recessive rate की वज़ा से, इस disease की वज़ा से, एक ऐसी mutation हो जाती है, chromonormal में, 16th autosom में, जो की यह phenyl alanine hydroxy lase, नहीं बन पाता, अब जब यह नहीं बन पाता, तो definitely phenyl aniline, आगे convert नहीं हो पाएगा, जिसके वज़ा से, इसकी क्या होने लग जाती है, accumulation हो जाती है, जादा होने लग जाता है, अब जब यह जादा होगा, तो यह phenyl pyrovic acid में, तो तूपने लगता है, तो आप इसलिए detect भी कर सकते हो, क्योंकि absorption नहीं हो पाती, इसकी kidney में, ठीक है, तो यह होता है phenyl cutenuria, अब यहाँ पर एक और हमें disorder नहीं दे रखा है, which is important, और वो हम करेंगे, which is thallassemia, अब अगें यह एक autosomal recissive disorder होता है, ठीक है, जो recissive है, तो इसका मतलब again, अगर यह दोनों में present होगा इस तरीके से, तभी जाके sufferer होंगे, अगर इस तरीके से होगा, तो यह क्या होगा, carrier होगा, और यह person क्या है, normal है, ठीक है, अब अगर इस तरीके से होगा, तो उस case में, वो person आगे, मुश्किल होगा उसको reproduce करना, क्योंकि यह again एक ऐसी disease है, जिसमें जो person है, बहुँ जादा अनीमेक हो जाता है, ठीक है, तो thallassemia हमारा एक autosomal recissive disorder है, then हम आ जाते हैं, हमने यह सारे diseases पढ़ लिए, अब हम पढ़ेंगे, chromosomal disorders में, तो अभी तक हमने, mendelian disorders पढ़े थे, अब हम chromosomal disorder पढ़ेंगे, अभी तक क्या हो रहे था, कोई mutation हो रही थी, किसी sex link में, या किसी normal autosom में, इस तरही किसे हो रही थी, लेकिन अब कोई chromosome में changes आ रहे हैं, aberrations हो रही हैं, जहां पर उसका arrangement change हो रहा है, क्यों, क्योंकि यह पर एक और जादा chromosome, या तो add हो रहे हैं, या सपराग्ट हो रहे हैं, तो यह दो वज़से होती है, chromosomal disorder, एक वज़ा होता है, इसका aneuploidy, aneuploidy क्या होती है, जिसमें, कम number of chromosome, यानि कि एक और chromosome, या तो जादा हो जाता है, या फिर कम हो जाता है, for example, human में कितने chromosome होते हैं, मार पास 46 chromosome होते हैं, अब यह 46 से 45 हो सकता है, ठीक है, एक कम हो गया, या यह 44 हो सकता है, similarly, यह 46 से एक बढ़ भी सकता है, या 48 भी हो सकता है, काम उ जाते हैं तो उसको बोलते हैं नली जोमी 10 अग एक एक्स्ट्रा आ जाता है तो कहते हैं शायोजोमी और इसी तरीके से दो Αफ रोगए तो टेटरा जोमी और सो ऑन चलता रहता है । दूसरा एक कंडीशन आता है हमारे पास polyploidy, यह क्या है, अभी aneuploidy में less number of chromosome change हो रही थे, यहाँ पे पूरा का पूरा set ही chromosome का change हो गया, जैसे ploidy level किसी human की 2N होती है, अब मान लो यह 5N हो जाए, या 6N हो जाए, पूरे chromosome का set ही कितना जादा बढ़ रहा है, उस case में इसको बोलते है polyploidy, humans में देखने को नहीं मिलता, क्योंकि possible नहीं है, वो survive करें, तो यह plants में देखे जाता है, जैसे wheat plant में देखा जाता है, तो simple सी चीज़ है, let's suppose अगर gametes बनते वक्त 2N distribute नहीं हुआ, तो यही 2N बाद में जब एक दूसरे 2N के संग combine हुआ, तो 4N बना दिये, tetraploidy हो गई उसकी, तो यहाँ पर पूरा whole set change हो गया, chromosome का, ठीक है, तो यहाँ पर हम important disorders पढ़ेंगे, उसमें down syndrome, turner syndrome, clean finter, यह पढ़ेंगे, तो सबसे पहले आता है हमारे पास down syndrome, अब देखो down syndrome, trizomy का condition है, trizomy में क्या होता था, एक extra हो जाता था, try हो जा रहा है, ठीक है, तो 46 chromosome होते हैं, और अब यह 46 कैसे होते हैं, 44 तो autosomes होते हैं, और उसके लावद 2X chromosome होंगे, या तो XY होगा, या XX होगा, इसमें, अब यह देखो यह चीज़े important है, यह describe किया था London Down ने, इसलिए इसका नाम था, Down syndrome का भी किया था, 1866 में, इसमें एक additional copy आ जाती है, chromosome की कौन से, chromosome number 21, तो यह sex chromosome में नहीं आती, यहाँ पे autosome में, 21st chromosome में, एक extra copy आ जाती है, अब जिसकी वज़े से क्या होता है, short statured रहता है, head जो है, वो round रहता है, यह important है, tongue furrowed रहेगी, अंदर की तरफ घड़ा रहेगा, उसमें partially open रहेगा, जिसके विसे saliva निकलता रहता है, अगर हाथ का आप palm देखोगे, तो वो broad होगा, creases होंगी, अलग ही type की, psychomotor activity, mental retard, mentally retard होगे, brain काम ठीक से नहीं करेगा, physically ठीक से काम नहीं कर पाओगे, next आ जाता है, clean fenter syndrome, again यह भी एक genetic disorder है, जिसमें एक additional copy आती है, x chromosome में, अभी क्या आ रहा था, यहाँ पर auto zoom में आ रही थी, अब यहाँ पर एक x chromosome extra आ रहा था, तो यहाँ पर 44 के साथ, एक x chromosome extra आ गया, तो यह x x y condition हो गई, ठीक है, अब यह देखो, इसमें, अब जैसे अगर for example, एक extra chromosome extra आ है, तो जिन males को यह होगा, तो उसमें feminine characters आ जाएंगे, अब देखो, यह very important, gyneocomastia, इसमें development of breast हो जाती है, in case of males, वो individual stesterile रहते हैं, reproduce नहीं कर पाती, last आ जाता है turner syndrome, अब इस syndrome में क्या हो रहा है, एक absence हो जाती है, ठीक है, तो अभी तक क्या कर रहे थे हम, trizomi कर रहे थे, extra पढ़ रहे थे, यहाँ पे monozomi की condition आ जाती है, तो 46 की जगा 45 chromosome हो जाती है, तो x o हो जाता है, और कौन सा लाग करता है, x chromosome, अब x chromosome अगर female में कम हो गया, यह अगर इस तरीके से होगा, तो यहाँ पे वो female ठीक से reproduce नहीं कर पाती, rudimentary ovaries है, वो काम नहीं करती है, non-functional होती है, sexual characters नहीं आती है, तो यह होता है turner syndrome, इसके बाद हमारी chapter की summary आजेगी, जो हम revise कर लेंगे, तो यह थे हमारे सारे genetic disorders, very important, इसको अच्छे से learn करना, thank you.